Hello friends, welcome back to my channel. इतने सारे cup cakes के moulds देखकर बिल्कुल भी हैरान मत होइएगा, क्योंकि मेरे बेटे का 2 अगस्त को बर्थडे था, जिसके लिए उसे उसके क्लास में केक्स डिस्ट्रीब्यूट करने थे और उसकी ही प्रिपरेशन मैंने यहाँ पर की है। तो इस पूरी प्रिपरेशन को मैंने कैसे किया है, इसके पीछे मुझे कितना टाइम लगा और इसकी कॉस्टिंग आप क्या रख सकते हैं, साथ ही इसके लिए आपको कितने मटेरियल्स लगेंगे, वो सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगी और वीडियो को अगर आप पूरी तरह से देखेंगे तो आपको यहाँ भी वो सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। सबसे पहली चीज़, आपको कितने केक्स प्रिपेयर करने हैं पहले आपको ये देखना है, कितने ग्राम का रेडी करना है आप पहले ये डिसाइड कर लें और उसके बाद सबसे पहले अपने घर पर आपको तैयार करना है प्रीमिक्स। मैंने वनीला का प्रीमिक्स तैयार किया था दो के जी। आप बोलेंगे तो आपको वनीला केक के प्रीमिक्स की वीडियो भी मैं जल्दी अपलोड कर दूंगी। और उसके बाद मैंने ये सारे जो moulds हैं ये मार्केट से मंगाए थे। यहाँ पे एक कन्फेक्शनरी की शॉप है जहाँ हमें ये थोड़े सस्ते रेट में मिलता है। तो मुझे ये पर पीस आठ रुपये पर बॉक्स पड़ा था। आ, बहुत ही सुंदर एल्यूमिनियम फॉइल का बॉक्स है, काफ़ी अच्छा हार्ड था, बिल्कुल लूज़ वाला नहीं था, बहुत अच्छा था, सेफ़ था। इसका लिड भी था, मैं लास्ट में आपको वीडियो में दिखाने वाली हूँ वो चीज़। तो मैंने दो के जी का वनीला प्रीमिक्स रेडी किया, बट मेरे बेटे ने कहा उसके बाद कि मम्मा मुझे चॉकलेट केक देना है, तो मैंने उसमें चॉकलेट कम पाउडर ऐड किया और उसे चॉकलेट केक के बैटर में प्रिपेयर कर दिया। मेरे बच्चों ने भी मेरी काफ़ी हेल्प की। बैटर प्रिपेयर करने के लिए मैंने तीन बार बैटर प्रिपेयर किया, तीन तीन चार चार कप का। मुझे बारह से तेरह कप टोटल जो मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग है, टू फिफ्टी एम एल के कप से थर्टीन कप मुझे बैटर लगा, जिसमें मैंने लगभग एक कप कोको पाउडर भी ऐड किया। पानी और दूध की हेल्प से मैंने इसका अच्छे से एक बैटर प्रिपेयर किया और जब ये बैटर प्रिपेयर कर रही थी तब तक मैंने इस मोल्ड को ग्रीस कर लिया था और हर मोल्ड में मैंने 60 टू 65 ग्राम बैटर जो है फिल किया था मेज़रमेंट करके, जिसमें मेरे बच्चों ने मेरी काफ़ी हेल्प की थी। एक उसे आ, रखता था बैटर फिल करने के लिए और दूसरा फिल बैटर को मोल्ड को किनारे करता था। जब इस बैटर को मैं प्रिपेयर कर रही थी, जब मैंने moulds को ग्रीस किया, उससे पहले मैंने अपने ओटीजी को प्री हीट कर लिया था 10 मिनट के लिए 170 डिग्री सेल्सियस पर। आ, ये देखिए मेरे बच्चों ने भी काफ़ी हेल्प की थी। 60 टू 65 ग्राम बैटर मैंने हर मोल्ड में इस तरीके से ट्रांसफ़र कर लिया था। और एक ट्रे में मेरे पास टोटल जो है nine pieces of moulds set हो रहे थे और दूसरा जो बड़ा ट्रे है उसमें ट्वेल्व पीसेस ऑफ moulds मेरे सेट हो रहे थे। तो वन बाय वन मैं दोनों को बेक कर रही थी। बेकिंग में थोड़ा सा टाइम लगा। मैंने नाइन थर्टी में अपनी वर्किंग स्टार्ट की थी और एग्जैक्ट ट्वेल्व ओ क्लॉक हो गए थे जब मेरी वर्किंग कंप्लीट हुई। और ये देखिए यहाँ पर मैंने सेवन हंड्रेड ग्राम जो है, मतलब थ्री कप आप ले सकते हैं, सेवन हंड्रेड ग्राम मैंने यहाँ पे चॉकलेट का क्रीम लिया था, whipping cream, chocolate cream, ये अलग से मार्केट में आपको मिल जाएगी। और दो कप मैंने यहाँ पे वाइट whipping cream यूज़ की थी, नॉर्मल वनीला फ्लेवर। दोनों ही क्रीम के साथ मैंने इस सारे चॉकलेट की गार्निशिंग की थी, इसमें अच्छे से डिज़ाइन सेट की थी।
सारे चॉकलेट केक्स रेडी हो गए थे, ठंडे हो गए थे। उसके बाद मैंने यहाँ पर इन सभी को शुगर सिरप से सोक कर दिया था। सोक करना कंपलसरी है क्योंकि जब आप चॉकलेट केक इस तरह से बनाते हैं मफिन्स या moulds में, मफिन moulds में तो वो बाद में थोड़े से नीचे से हो सकता है सूखे सूखे से रहें और आप ऊपर से अगर आइसिंग करेंगे तो वो बहुत अच्छे से क्रीमी नहीं होगा। इसलिए मैंने इसे शुगर सिरप से सोक किया था। आप देख सकते हैं मेरा बेटा साइड में बैठा हुआ है, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड वो बहुत एक्साइटमेंट थी उस समय कि मेरे बर्थडे के लिए बन रहा है, इतना सारा केक बन रहा है। उसे लग रहा था ये सारा केक मैं खाने वाला हूँ, मम्मा एक दे दो, मम्मा एक दे दो। डिस्टर्बेंस भी काफ़ी हो रही थी, बट अच्छा लग रहा था कि बच्चे एक्साइटेड हैं, खुश होते हैं इन चीज़ों को लेकर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने रशियन नोज़ल यूज़ किया था। एक piping bag में मैंने पूरी वाइट वाली क्रीम फिल की थी और जिसमें मैंने रशियन नोज़ल डाला था उसमें मैंने स्टार्टिंग में पहले चॉकलेट की क्रीम ऐड की थी और उसके बाद जो वाइट वाली क्रीम है उसे भी ऊपर से सर्कल बनाते हुए फिल कर दिया था। तो इससे ये जो रशियन नोज़ल का जो फ्लावर बनता है, जो ट्यूलिप फ्लावर बन करके रेडी होता है, वो बहुत ही सुंदर दो शेड्स में दिखता है। आप इस तरीके से अलग अलग कलर्स भी ले सकते हैं। मैंने तो सिर्फ चॉकलेट और whipping cream वाइट वाली यूज़ की थी, बाकी आप इसके लिए नॉर्मल तीन चार कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से प्रेस करते हुए आपको इसमें रशियन नोज़ल से ये फ्लावर टाइप का दिखता है, ट्यूलिप जैसा, उस तरह का एक पैटर्न आपको रेडी कर लेना है। सारे ट्यूलिप पैटर्न के आपको इस तरीके से डिज़ाइनिंग कर लेनी है। आप कुछ और डिज़ाइंस भी बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको यही डिज़ाइन कंपलसरी बनाना है। वाइट वाली मेरी क्रीम बहुत ज़्यादा मेल्ट हो रही थी, इसलिए मैंने उसे फिर से बीट किया, दो तीन बार मुझे उसे बीट करना पड़ा, इसलिए टाइम थोड़ा ज़्यादा लगा। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, वाइट वाली क्रीम से मैंने जिस तरीके से इस नोज़ल से बनाया था डिज़ाइन, तो वो बहुत अच्छी बन करके तैयार नहीं हुई थी, इसलिए मुझे उसे फिर से प्रिपेयर करना पड़ा था। तो मैंने सारी चॉकलेट क्रीम के साथ ही उसे मिक्स कर दिया था और बहुत अच्छे से बीट करके फिर उसे प्रिपेयर किया था। तो बहुत सुंदर उसकी नोज़ल डिज़ाइन जो है रेडी हो गई थी मेरी, बहुत सुंदर ट्यूलिप पैटर्न जो है रेडी हुआ था। इसके बाद इसके ऊपर का जो पैटर्न है उसमें मैंने थोड़े से गार्निशिंग और किए थे। शुगर बॉल्स थी मेरे पास अलग अलग शेप्स की गोल्डन कलर में, वो मैंने डाला था क्योंकि बच्चों को शुगर बॉल्स बहुत पसंद आती है। तो इस तरीके से देखिए मैंने सारे में गार्निशिंग कंप्लीट कर ली थी और गार्निशिंग कंप्लीट करने के बाद इसमें सारे में लिड्स थे जो मैंने बहुत अच्छे से सेफ़ बिल्कुल था मेरा ये जो केक बनाया था बहुत सेफ़ था, बच्चों को घर ले जाना ईजी था इनके स्कूल से, तो मुझे बहुत अच्छा लगा था ये मोल्ड। आठ रुपये पर पीस आपको ये मोल्ड पड़ा।
सेफ़ था, हाइजीन था तो मुझे अच्छा लगा। थोड़ी सी कॉस्टिंग हो सकता है आपकी बढ़ जाए, बट आप ट्राई करें, बहुत सारा अगर आप बनाएँगे तो आपकी कॉस्टिंग निकल जाएगी। तो मैंने तो देखिए कॉस्टिंग नहीं निकली, उसके बावजूद मैंने इसे प्रिपेयर किया था क्योंकि मुझे अपने बच्चे के स्कूल में प्रोवाइड करना था। तो आप चॉकलेट्स खरीदेंगे या बाहर से केक्स खरीदेंगे तो एक होम बेकर होती है, अगर मैं बाहर से केक खरीदूँ तो मुझे भी बिल्कुल मज़ा नहीं आता, मेरा मन नहीं करता कि मैं बाहर से कभी केक्स इस तरीके से खरीदूँ। तो ये देखिए मैंने सारे ये जो थे टोटल मैंने इसके फोर्टी थ्री पीसेज रेडी किए थे। इस तरह से मैंने ऊपर चम्मच स्टिक कर दिया था डबल साइडेड टेप से, और उसके बाद मैंने सारे अपने जो cup cakes थे उसमें अपने आ, जो फर्म का स्टिकर था वो लगाया था, क्योंकि इससे आपको एक पब्लिसिटी भी मिलती है। ज़रूरी नहीं कि ऑर्डर्स आए ही, मुझे ऐसी नीड नहीं है, बट अगर ऑर्डर्स आते हैं तो और भी अच्छा है। तो इस तरीके से सारा प्रिपेयर किया था। ह्यूमिडिटी बहुत थी तो केक्स को मैं बाहर नहीं रख सकती थी, तो केक्स को मैंने कैसे रखा वो भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ। सारे के सारे केक्स को दूसरे दिन मैंने एक बड़े जो डॉल केक वाले बॉक्स आते हैं उसमें मैंने उनके स्कूल में भिजवाया था। तो बहुत ही अच्छे से ये पैकिंग गई थी मेरी वहाँ पर। तो एक cup cake जो मुझे जो इसकी कॉस्टिंग आई थी वो आई थी अप्रॉक्स थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास। और अगर आप सेलिंग प्राइस के अकॉर्डिंग इसे देखते हैं तो ईजीली आप इसे फोर्टी फाइव रुपीज़ या फिफ्टी रुपीज़ में सेल कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपके काम पे। ये देखिए इस तरीके से मैंने सारे फ्रिज में इसको अच्छे से सेट कर दिया था। दूसरी मॉर्निंग में इसे निकाल करके इनके स्कूल भिजवाया था। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें।